उत्राखंड को योहीं देव भूमी नहीं खा जाता यहांके कणकण में देवी देवताओं का उबा है उत्राखंड देवताथन और परेटन के छेत्र में देश और दुनिया में सबसे उपर है आज हम बात करेंगे भगवान बामेश्वर महादेब मंदिर के पास में जो धरना है और इसका जो पौरानिक महत्व है उसके बारे में हम बात करेंगे भगवान बामेश्वर महादेब मंदिर आपको बसा दो पहले ये पिकास खन कोगरी जो तुमोरी जन्पत के अंसरकत आता है और ये कोपेश्वर कोगरी मोटर मार्क पर ये जो है अस्तान नेल सेम सांकरी गाउं के पास में हैं और इस अस्तान का बहुत बड़ा महत्वा है पुराणों में भी जो है इसका बंडन आता है और इस पावन जर्णा बहुत ही पवित्र जर्णा है और ये जो धर्णा आप तो हम लज्जीक से दिखाना चाते हैं कि जर्णे का जो महत्वा है वो बहुत ही पुराणिक है पुरातन काल में कहा जाता था कि जब यहां पर कोई भी धार्वी कॉनस्तान होता था बगवान भॉलिनात वो अतम कि यहां Когда आप वो चोड़ रिखाए रहां है उयोग में वहां अवान फोट में पनान ideal कि अवहां करने पर वह बदधन मांगने पर आ वापस उसी भगट के द्वारा उन वरतनों को ऐसे साप नहीं किया, जूट रखे गए और उन वरतनों को वह ही शोड दिया गया, जब वापस तो वो आज तक फिर वापस अब नहीं आते हैं क्योंकि वह अपवित्र हो चुके हैं तो इस तरह से इस स्थान का महत्व है और ये भगवान बामेश्वर महादेव की पवित्र पावन भूमी है मैं सभी उत्राखंड वाशियों को और देश-प्रदेश वाशियों को एक बात और बताना चाहता हूँ कि ये जो पवित्र स्थान है वो तीठा टन और परेटन का भी एक बड़ा हव है और जो चमोली जनपद है चमोली जनपद के अतरगत के विकासठ तक्री में'dो आपका हापला वो पिशोर Republicans कोकृर भी है उस पर ये अफ्तान पढ़ता है नाय शाक्री में तो यहां पहर आप लोगों को पर चाहिए और इस पवित्र रास्तान पर आपको त्पीठाटन और पडेटन का जो है एक बड़ा हब मिलेगा और बहुत सुन्दर और सुरम्य अस्तान है और भगवान भोले नात का भी आपको इसमें आशिरबाद मिलेगा तो इस अस्तान का जिस तरह से यहां पर पुरानिक महत्व है किन जब आप यहां पर आओगे कि यह इस्तान कितना पावन और पवित्र है अनुप्रकास देगी लेल साकरी जमोडी